नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
अब तक आपने प्रत्यास्थता के बारे में काफी कुछ जाना और समझा है। कैसा रहेगा यदि आपको प्रत्यास्थता से जुड़े कुछ रियल लाइफ एग्जाम्पल्स देखने को मिले? तो इस वीडियो में हम यही बात करेंगे, प्रत्यास्थता के व्यवहारिक उदाहरण की। तो सबसे पहला उदाहरण होगा क्रेनों की धात्विक रस्सियां। तो आपने कभी क्रेन देखी है? कौन सी क्रेन? तो वही क्रेन जिनका उपयोग भारी वस्तुओं को उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में किया जाता है। आपने देखा होगा, वहां पे आपने नोटिस किया होगा कि क्रेन में एक मोटी धात्विक रस्सी का उपयोग किया जाता है। रस्सी मतलब कुछ कड़ी टाइप की, आपने इसी तरीके से देखा होगा, कुछ इस तरीके से, है ना? इस तरीके की रस्सी आपने देखी होगी, देखिए। अब मेरा प्रश्न आपसे यह है कि क्या इन क्रेनों से हम कितना भी भार उठा सकते हैं? कि मान लीजिए एक क्रेन है, उससे हम कितना भी भार, चाहे वो कितना ही ज्यादा हो चाहे कितना ही कम हो, कम की तो खैर बात नहीं करते, पर कितना ही ज्यादा भार हो उसे क्या उठाया जा सकता है? क्या लगता है आपको? ये आप अपने थिंकिंग के हिसाब से बताइए, मतलब जो आपका अंदाजा है इस बारे में वो क्या लगता है? तो देखिए, सिंपल सी बात है कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि हम कितना भी भार इस क्रेन से उठा सकते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो फिर दूसरा क्वेश्चन एक और है, हम कितना भार इस क्रेन से उठा सकते हैं, मतलब वो कौन सा मैक्सिमम या अधिकतम भार होगा जो हम इस क्रेन की मदद से उठा पाएंगे? तो इसका उत्तर है, हम वो देखो कैसे निर्धारित करते हैं। धात्विक रस्सी से उठाए जाने वाले भार का निर्धारण कैसे होता है?
वह डोरी के पदार्थ, यानी कि इस डोरी को बनाने में जो भी पदार्थ यूज हुआ है, इस डोरी के पदार्थ की प्रत्यास्थता की सीमा में हो, यानी जो प्रत्यास्थता सीमा होती है उसके अंतर्गत हो, उसके पार ना जाए। ऐसा क्यों? क्योंकि यदि वो भार प्रत्यास्थता सीमा के पार जाता है तो क्या पॉसिबिलिटीज हो जाती हैं कि रस्सी खिंचनी शुरू हो जाएगी और धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, यानी कि हो सकता है वो रस्सी टूट जाए और कोई भी नुकसान हो सकता है। तो यहाँ पर जो क्रेन कितना भार उठा पाएगा ये हम कैसे डिसाइड करते हैं, उस क्रेन में यूज किए जाने वाली जो ये डोरी है, मतलब किसी धात्विक से बनी डोरी है, इसकी प्रत्यास्थता सीमा के अंतर्गत ही वो होना चाहिए, यानी कि इसकी प्रत्यास्थता सीमा को पार नहीं करना चाहिए। अब आते हैं प्रत्यास्थता के दूसरे उदाहरण पर। तो दूसरा उदाहरण हम लेंगे धात्विक क्षण में अवनमन। अब ये क्या होता है, आइए जानते हैं। तो आपने कभी देखा होगा कि पोल या कोई छड़ यदि, जैसे मान लीजिए, ये देखिए, आपने देखा होगा कि इस तरीके से पोल बनाए जाते थे ना, मतलब बिजली के खंभे जो होते थे और यहाँ से कुछ तारें जा रही हैं और यहाँ पर भी इस तरीके से है, है ना, ये आपने देखा होगा। तो यहाँ पर मैं किसकी बात करूंगी ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर मैं इस वाली छड़ की बात करूंगी, ठीक है। अब मैं इसे दोबारा से यहाँ पर बनाऊंगी, सिर्फ इस वाली को, जिसके दोनों तरफ हम क्या लगा रहे हैं, पोल लगा रहे हैं। तो देखिए, यदि ये ऊपर वाली छड़ है और इसके इस तरफ पोल लगाया गया था, तो जब इसे शुरू में लगाते हैं तब तो ये ऐसा ही रहता है। मान लीजिए इसकी लंबाई है एल, ठीक है, मान लीजिए ऐसा है। अब देखिए धीरे धीरे क्या होता है कि क्योंकि इसका वेट यहाँ पर लग रहा है तो कुछ समय बाद, ऐसा नहीं है कि लगाते ही साथ, पर कुछ समय बाद, जैसे कुछ सालों के बाद हमें ये कैसे देखने को मिलेगा, ये देखिए ध्यान से देखिएगा, हमें ये धीरे धीरे हल्का सा ऐसा झुका हुआ देखने को मिलता है। क्या आपने ऐसा कभी नोटिस किया है? ये ऐसा हो जाएगा। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जो इसका वेट है, इसका भार कहाँ लग रहा होगा, इस तरफ लग रहा होगा, और इसे निरंतर क्या करेगा, इसे नीचे को खींचता रहेगा। मान लीजिए इसका भार W है। अब ऐसे केस में क्या हुआ, जो इसकी लंबाई थी वो तो L ही रहेगी, है ना, और जो मान लेते हैं कि जो इसकी जो इसकी डेप्थ है उसको हम D कह देते हैं, ठीक है, और इसकी जो चौड़ाई है, जो मतलब ये ये है, इसको हम कह देते हैं B, ठीक है। अब यहाँ पर जो इसकी इनिशियल पोजीशन थी, यानी कि जैसे जब ये सीधा था तो मान लीजिए यहाँ पर ये जो पोर्शन है ये यहाँ पर कहीं रहा होगा, तो ये जो हमें फर्क या अंतर देखने को मिला इसे हम कह देते हैं डेल।
क्या इतना समझ में आया? तो यहाँ पर मैं आपको एक फॉर्मूला बता रही हूँ जो कि आपको सिर्फ फॉर्मूला ही देखना है, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एक एप्लीकेशन बता रही हूँ, ठीक है, फॉर्मूले से रिलेटेड आपके पेपर में नहीं आएगा। तो ये W L cube upon four B D cube और वाई होगा। अब यहाँ पर जो वाई है वो क्या है? तो वो यंग प्रत्यास्थता गुणांक है। डी क्या है? इसकी गहराई है, डेप्थ। बी इसकी चौड़ाई यानी कि ब्रेड्थ है, और एल क्या है? एल इसकी लंबाई है। क्या इतना समझ में आया? और डब्ल्यू इसका वेट है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से हमें क्या दिख रहा है कि जो डेल्टा है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके? डी क्यूब के। इसका मतलब क्या हुआ कि गहराई जितनी कम होगी उतना ज्यादा इसमें क्या आएगा, इस तरीके से ये झुकाव आएगा, है ना। तो देखिए, यानी कि यदि हम चाहते हैं कि झुकाव कम आए तो ऑब्वियस सी बात है कि हमें गहराई ज्यादा रखनी पड़ेगी। इसी प्रकार से आप ये भी देख सकते हैं कि डेल किसके प्रोपोर्शनल है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है बी के, यानी कि यहाँ पर झुकाव कम हो इसीलिए हमें इसकी चौड़ाई भी अधिक रखनी पड़ेगी। और अब देखिए यहाँ पर जो y है, जो ये डेल है, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है y के, यानी कि ये कम हो इसके लिए हम क्या कोशिश करेंगे कि जो यंग प्रत्यास्थता गुणांक है वो अधिक हो। क्या इतना समझ में आया? तो अब हम इसकी गहराई कैसे बढ़ाएँ? देखिए सबसे ज्यादा तो ये गहराई से ही फर्क पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर d की पावर थ्री भी तो है, यानी गहराई यदि तीन होगी तो ये पूरा क्या हो जाएगा, वन बाई ट्वेंटी सेवन। तो क्योंकि यहाँ पर क्यूब है तो सबसे ज्यादा फर्क इस पर गहराई का ही पड़ने वाला है। तो इस झुकाव से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, चलिए आप इसे इमेजिन करिए या सोचिए इस बारे में कि झुकाव कम हो और उसके लिए हम जो गहराई है उसे बढ़ाना चाह रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, हम जो है हम पोल को इस तरीके से बनाएँगे। ये देखिए, ध्यान से देखिएगा, यानी कि कुछ आई के शेप में बनाएँगे। क्या आपने ऐसे पोल देखे हैं? पोल मतलब ये सपोर्ट होता है नीचे से, ये ठीक है, इस तरीके का कुछ बनाएँगे। ऐसे में क्या हुआ, इसकी जो गहराई है वो बहुत अधिक हो गई, क्योंकि ये एक ही वो था ना, पहले तो ये अलग छड़ थी, अब ये एक ही छड़ है, और गहराई अब क्या होगी, देखिए गहराई पहले सिर्फ इतनी मानी जा रही थी जब हमने इतना लिया था, लेकिन अब इसकी गहराई ये मानी जाएगी। तो देखिए ना बढ़ गई है गहराई, भले लंबाई तो उतनी ही रहेगी जितना हम यहाँ पर ले रहे थे, पर गहराई बढ़ गई है। क्या समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर जो एक गर्डर की आकृति होती है इसे हम आई की भांति बनाते हैं, जिससे अवनमन कम हो और साथ ही साथ पदार्थ भी कम लगे। तो ये कुछ गुण थे किसके, कि हमने कैसे प्रत्यास्थता को यूज करते हुए अपनी क्या-क्या फायदा कर लिया। ठीक है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको ये चीज इंटरेस्टिंग लगी होगी। शायद आप अब ये कहीं देखेंगे आकृति तो आपको पता होगा कि इसे इस शेप में क्यों बनाया गया है।